Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh public service commission Shimla के बारे में। तो जो लोग भी इनके एग्ज़ाम भरते हैं तो उनको पता है कि जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं तो उसकी जो रिक्रूट रिक्रूटमेंट रहती है उसमें कम से कम एक साल लगता है और उससे ज़्यादा तो फिर कोई लिमिट नहीं है। और इस वीडियो में हम ऐसे ही एक एग्ज़ाम के ऊपर बात करने वाले हैं और बहुत सारे मैं टॉपिक को भी यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर हम एग्ज़ाम के नाम के ऊपर बात करें तो एग्ज़ाम है असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी एडीए का एग्ज़ाम, जिसका जो एग्ज़ाम है वो 17 अप्रैल 2022 को हो चुका है, लेकिन अभी तक इसका स्क्रीनिंग टेस्ट result नहीं आया हुआ है, जिसका रीज़न है कि इस पर कोर्ट केस हुआ था। तो बहुत सारे हम ऐसे एग्ज़ाम देते हैं Himachal Pradesh public service commission Shimla के, जिनके result आने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है, तो उसका रीज़न कई बार Court Cases होता है और ये चीज़ें बाहर निकल के नहीं आती है। तो यहाँ पे कोर्ट केस हुआ है जिसकी वजह से ये result नहीं आ रहा था। कोर्ट केस की जो वजह है वो है कि यहाँ पे जो एज का क्राइटेरिया है तो मैक्सिमम एज रखी गई थी पैंतीस साल, तो यहाँ पे पिटीशन करी गई होगी, चैलेंज किया गया होगा यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारी ऐसी भर्तियाँ भी होती हैं जहाँ पे फोर्टी ईयर फाइव ईयर्स आपको क्राइटेरिया मैक्सिमम देखने को मिलता है। तो यहाँ पे बताया गया है कि पैंतीस साल इस नोटिफिकेशन में इसकी मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई थी। पहले जो था वो एडीए को थर्ड क्लास में कंसीडर करा जाता था। फिर 21 मई 2009 को अधिसूचना जारी हुई जिसमें इनको क्लास वन गैजेटेड बना दिया गया। तो इसके बाद जो है वो 18 से 35 ही रेंज रखी गई। तो यहाँ पे इनकी मांग है, जिन्होंने भी पिटीशन डाली है, कि 45 एज को किया जाए। और यहाँ पे जो कोर्ट का डिसीज़न है वो आ चुका है, मतलब कोर्ट ने जो है वो आयोग को इजाज़त दे दी है कि आप result निकाल दो, फ़िलहाल के लिए केस जो है वो कोर्ट में चला हुआ है। इसकी जो अगली सुनवाई है वो तीन मार्च को है। और यहाँ पे कहा गया है कोर्ट की तरफ से कि जो भी कैंडिडेट हैं जिनको कि आप मतलब स्क्रीन टेस्ट में जिनका मेरिट में नाम आएगा तो उनको नियुक्ति पत्र जारी किए जाएं, लेकिन जो उनके जो मार्क्स हैं वो जिन्होंने भी पिटीशन करी है उनसे ज़्यादा होने चाहिए। और अगली सुनवाई तीन मार्च को रखी गई है। अगर हम इसके एडवर्टाइजमेंट की बात करें तो 24 नवंबर 2021 को एडवर्टाइजमेंट निकली थी और लास्ट डेट इसकी 31 दिसंबर 2021 थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना लेट यहाँ पे सिस्टम रहता है। 21 की भर्ती अब देखो 23 हो गया, अभी तक स्क्रीनिंग टेस्ट नहीं आया हुआ result. फिर उसके बाद इंटरव्यू की डेट आएंगी, फिर आपको result देखने को मिलेगा, उसके बाद ज्वाइनिंग देखने को मिलती है। तो कितना समय इनके एक टेस्ट खा जाता है, जबकि यहाँ पे इतने ज़्यादा कैंडिडेट भी नहीं होते हैं अगर हम किसी और एग्ज़ाम से कंपेयर करेंगे। तो फ्यूचर में इन चीज़ों पे थोड़ी इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए।
और अगर Court Cases वगैरह किसी भी एग्ज़ाम पे होते हैं तो ट्रांसपेरेंसी के तौर पे न्यूज़पेपर में उसकी न्यूज़ लगवानी चाहिए ताकि कैंडिडेट को पता चल जाए कि ये रीज़न है जिसकी वजह से जो है result नहीं आ पा रहा है। अदरवाइज़ वहाँ पे अगर कॉल करें कमीशन में तो वो कुछ भी अपडेट इससे रिलेटेड नहीं देते हैं, तो तभी इतनी ज़्यादा कंप्लेंट रहती है। अभी ए इलेक्ट्रिकल के result का भी काफ़ी लोगों को इंतज़ार है क्योंकि उसमें पोस्टें ज़्यादा रहती हैं। तो अब देखते हैं कि कब तक वो result आ पाता है और कब तक इसका result हमें देखने को मिलता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।